जय राम जी की साथियों, जैसा कि आप सभी जानते हैं कि आज 22 जनवरी है और आज वह दिन है जब भगवान राम जी के मंदिर में प्राण प्रतिष्ठा हो रही है। तो इस अवसर पर target with Parth की ओर से आप सभी को ढेर सारी शुभकामनाएं और ढेर सारा प्यार। भगवान राम से प्रार्थना है कि वे हम सभी को सतमार्ग पर चलते हुए हमारा लक्ष्य प्राप्त करने की शक्ति, बुद्धि और विवेक प्रदान करें। आज इस वीडियो में हम लोग आर्थिक घटनाक्रम की अर्धवार्षिकी को घटनासार मैगजीन से कंप्लीट करेंगे। इसके पहले के सारे जो हिस्से हैं उनको हम लोग कंप्लीट कर चुके हैं। इसके बाद छिटपुट चीज़ें रह जाएंगी, उन पर भी एक वीडियो देकर इसका काम हम लोग तमाम कर देंगे। तो इस वीडियो में आपको न केवल घटनासार का कंटेंट दिया जाएगा, बल्कि कई लोग तो आप जान ही रहे होंगे कि क्या पढ़ना है और क्या छोड़ना है, और जो लोग नहीं जानते हैं वो ये चीज़ भली भांति जान जाएंगे कि मैगजीन को किस तरह से पढ़ा जाता है। तो एक तो ये स्किल डेवलप होगा, इसके साथ ही इन्होंने कुछ चीज़ें छोड़ी हैं, हम उनको भी तैयार करेंगे और चीज़ों को एक दूसरे से जोड़कर याद करने की कोशिश करेंगे ताकि परीक्षा में जो उठापटक की स्थिति रहती है उससे छुटकारा मिल सके। तो आगे बढ़ते हैं। पहला है बुनियादी पशुपालन सांख्यिकी रिपोर्ट। ठीक है, किसने जारी, जारी की है? तो केंद्रीय मत्स्य पालन और पशुपालन और डेयरी मंत्रालय ने इसको जारी किया है। पुरुषोत्तम रूपाला जो हैं इसके मंत्री हैं। राष्ट्रीय दुग्ध दिवस के अवसर पर आप सभी जानते हैं कि 26 नवंबर को राष्ट्रीय दुग्ध दिवस के रूप में मनाया जाता है और इसके साथ ही 26 नवंबर को संविधान दिवस के रूप में भी मनाया जाता है, ये भी याद रखिएगा। तो इस अवसर पर जो है पशुओं का पाला, उसका नाम है पुरुषोत्तम रूपाला। पशुओं की बात हो रही है तो मतलब पशुपालन और डेयरी मंत्रालय की बात हो रही है। तो इस तरह से मंत्री का नाम याद रखिएगा। इसने एक रिपोर्ट जारी की है। इस रिपोर्ट के प्रमुख बिंदुओं को हम लोग देखते हैं। कहा गया है कि 22-23 के दौरान कुल दुग्ध उत्पादन जो है 230 मिलियन टन होने का अनुमान है। ठीक है, 23 में जो वर्ष है 23, उसमें जीरो लगा दीजिएगा तो आपको ये 230 याद हो जाएगा। इसके साथ ही इसमें वृद्धि कितनी हुई है, तो जो 23 है लगभग इतनी ही वृद्धि मान लीजिए, क्योंकि 22.81 की वृद्धि हुई है, तो इस 23 से आपको बहुत कुछ याद हो जाएगा। 23 में एक जीरो लगा देंगे तो दूध की मात्रा याद हो जाएगी और 23, केवल 23 को देखेंगे तो आपको वृद्धि याद हो जाएगी। अब कहा गया है कि कुल दुग्ध उत्पादन में अग्रणी राज्य कौन सा है, तो हमेशा की तरह उत्तर प्रदेश। इससे पहले राजस्थान हो गया था, लेकिन अब उत्तर प्रदेश पुनः हो गया है। इसकी पूरे देश के दुग्ध उत्पादन में लगभग 15% की हिस्सेदारी है, ये भी याद रखिएगा। इसके बाद दूसरा स्थान राजस्थान का है। अब अंडा उत्पादन की बात करें तो अंडा उत्पादन में हमेशा की तरह आंध्र प्रदेश पहले स्थान पे है, दूसरा स्थान तमिलनाडु का है। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु आप जान ही रहे हैं, ऊपर नीचे हैं, लगभग लगभग भैया भैया हैं, तो इस तरह से मैप को ध्यान में रखते हुए याद रखिएगा। लेकिन अंडा उत्पादन में सबसे अधिक वृद्धि वाला राज्य कौन सा है, तो वो पश्चिम बंगाल। ठीक है, सर्वाधिक उत्पादन कहाँ होता है? आंध्र प्रदेश में, और सर्वाधिक उत्पादन में वृद्धि किसने दर्ज की है, वो है पश्चिम बंगाल। कुल मांस उत्पादन की बात करें तो इसमें पहले स्थान पर कौन सा राज्य है, तो है उत्तर प्रदेश। मांस उत्पादन में सर्वाधिक वार्षिक वृद्धि वाला राज्य कौन सा हो गया? सिक्किम। तो उत्तर प्रदेश और सिक्किम दोनों को याद रखिएगा। कुल ऊन उत्पादन की बात करें तो दोस्तों राजस्थान सबसे बड़ा ऊन उत्पादक है, जम्मू कश्मीर का दूसरा स्थान है। वहीं यदि ऊन उत्पादन में वार्षिक वृद्धि की बात करें तो सर्वाधिक वृद्धि जो है वो अरुणाचल प्रदेश में हुई है, याद रखिएगा। इस तरह के सवाल खूब पूछे जाते हैं और आर ओ आर ओ में तो खूब पूछे जाने की संभावना है, तो अच्छे से याद कर लीजिएगा।
अब एक अगला आर्टिकल है प्रवासन और विकास रिपोर्ट। पहला क्वेश्चन जारी किसने की? तो वर्ल्ड बैंक ने, विश्व बैंक ने जारी की है। और कहा है कि इस वर्ष जो प्रवासी भारतीय हैं उन्होंने 125 अरब डॉलर की राशि भारत भेजी। तो ये 125 वाला डिजिट भी याद रखना है, ठीक है। प्रवासी जो लोग भारत से दूसरे देशों में काम करने गए हैं उन्हीं को प्रवासी कहते हैं। तो इन्होंने 125 अरब डॉलर की राशि भारत भेजी, जिसको रेमिटेंस भी कहते हैं, ये भी याद रखिएगा। तो चाहे रेमिटेंस पूछे चाहे सीधी राशि पूछे, आप कंफ्यूज मत होइएगा। और राशि भेजने के मामले में पहला स्थान पिछली बार की तरह इंडिया को प्राप्त हुआ है, ठीक है। पिछली बार भी इंडिया पहले स्थान पर था, लेकिन दूसरे स्थान पर मैक्सिको है और तीसरे स्थान पर चीन है। और सर्वाधिक या धन आया कहाँ से, तो ये भी याद रखिएगा, संयुक्त राज्य अमेरिका से, ना कि किसी खाड़ी देश से। फिर आप सऊदी अरब या फिर संयुक्त अरब अमीरात मार के चले आएँ, गच्चा खा जाएंगे, तो बचिएगा। एशिया प्रशांत मानव विकास रिपोर्ट या फिर Asia Pacific human development report 2024 किसने जारी की? तो यूएनडीपी ने जारी की, याद रखिएगा। इसका टाइटल क्या था? मेकिंग अवर फ्यूचर, ठीक है। मानव की बात हो रही तो मानव का क्या होता है? फ्यूचर, ठीक है। मानव हमेशा फ्यूचर बनाने की बात करता है, तो मेकिंग अवर फ्यूचर जो है इसकी थीम थी या फिर रिपोर्ट का नाम था। लंबा नाम नहीं याद रखना, बस शुरू वाला याद कर लेना है। मेकिंग अवर फ्यूचर टाइटल से जो है यूएनडीपी ने इस रिपोर्ट को जारी किया है। और इसमें कहा है कि 2000 से लेकर 2022 के दौरान भारत में प्रति व्यक्ति आय में तेज वृद्धि दर्ज की गई और ये राशि जो है 442 डॉलर से बढ़कर कितनी हो गई है? तेईस सौ नवासी। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। 442 आप भूल भी सकते हैं, लेकिन तेईस सौ नवासी को कतई मत भूलिएगा। और कहा गया है कि इस वृद्धि ने बड़ी संख्या में लोगों को निर्धनता के जाल से बाहर निकाला है। इसके साथ ही देश में निर्धनता अनुपात जो है वो 40% से घटकर 10% रह गया है। ये वाला विशेष रूप से याद रखिएगा। निर्धनता अनुपात अगर पूछ लिया जाए तो कितना रह गया है? 10%। और कहा गया है कि 2015-16 से 2019 से 21 के दौरान देश में बहुआयामी निर्धनता का प्रतिशत जो है वो घटकर 15% रह गया है, तो ये भी याद रखिएगा। आगे चलकर हम राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक पढ़ेंगे तो उसमें भी बहुआयामी निर्धनता लगभग लगभग 15% ही बताई गई है, चौदह पॉइंट नौ छः परसेंट। तो चाहे यूएनडीपी की बात हो, चाहे नीति आयोग के द्वारा जारी किए गए बहुआयामी गरीबी सूचकांक की बात हो, दोनों में जो निर्धनता है वो कितनी है? 15%। तो कंफ्यूज मत होइएगा, बाकी सब छोड़ने वाली चीज़ें हैं। अब आगे बढ़ते हैं। लीड्स 2023 सर्वे रिपोर्ट जारी की है, ठीक है, वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने जारी की है। Logistic is across different states. Logistics आप लोग जान ही रहे हैं, सामान का उत्पादन, भंडारण और वितरण, ये पूरी प्रक्रिया जो है वो लॉजिस्टिक्स के तहत रखी जाती है। और ये जो स्टेटस जारी किया गया है, ये जो सर्वे जारी हुआ है, उसमें कहा गया है कि यूपी लगातार दूसरे साल अचीवर्स की श्रेणी में शामिल रहा है। यूपी को लैंडलॉक राज्यों की श्रेणी में अचीवर्स घोषित किया गया है। लैंडलॉक आप लोग जान ही रहे हैं, ऐसा क्षेत्र जिसकी सीमाएं किसी वाटर बॉडी से नहीं लगती हैं। वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय ने जारी किया है। इसमें चार श्रेणियों को शामिल किया गया है। कोस्टल जो तटीय राज्य हैं उनको, लैंडलॉक, नॉर्थ ईस्ट और यूटीज। तो यूपी को जो है अचीवर्स की श्रेणी में लैंडलॉक्ड राज्य के तहत रखा गया है। नॉर्थ ईस्ट श्रेणी में दोस्तों असम को शामिल किया गया है, विशेष रूप से याद रखिएगा।
अब बात करते हैं रबी मौसम 2023-24 के लिए पोषक तत्व आधारित सब्सिडी का निर्धारण। जो पोषक तत्व हैं नाइट्रोजन, फास्फोरस, पोटास, एनपीके, इनमें सरकार ने सब्सिडी दी है। तो आप सब्सिडी के मूल्य को याद रखिएगा। तो ये जो पोषक तत्व है नाइट्रोजन, इनके लिए सब्सिडी जो है वो सैंतालीस पॉइंट जीरो दो रुपये प्रति किलोग्राम सरकार की ओर से दी गई है। नाइट्रोजन की बोरी आप लोग जान ही रहे हैं, पचास से घटकर कितनी हो गई, पैंतालीस। तो इसी वजन के आसपास जो है सरकार ने मूल्य में सब्सिडी भी दी है। तो इस तरह से जोड़ के याद रखिएगा। बाकी पोटास को आप छोड़ सकते हैं, लेकिन देख लीजिएगा पोटास को जो है बीस रुपये इसकी खरीद पर सब्सिडी दे रही है सरकार। और यहाँ पर जो महत्वपूर्ण फैक्ट है वो याद रखने लायक है, रासायनिक उर्वरकों में जो यूरिया है उसका मूल्य जो है सरकार निर्धारित करती है, जबकि अन्य जो न्यूट्रिएंट्स हैं जैसे डीएपी हो गया है, डाई अमोनियम फास्फेट, एनपीके या एमओपी जैसे मिश्रित उर्वरकों का मूल्य जो है वो कंपनियां निर्धारित करती हैं। हालांकि ये कंपनियां मनमानी नहीं करती हैं, सरकार का इन पर नियंत्रण रहता है। फाटफ की बात करें तो फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, इसने अपनी समीक्षा रिपोर्ट जारी की है और इसमें जो है इसने अपनी ग्रे लिस्ट में बुल्गारिया को शामिल किया है। बाकी आप इसने कुछ ग्रे कुछ देशों को अपनी ग्रे लिस्ट से बाहर भी किया है, उसमें Cayman Island, Panama, Jordan, Albania है, लेकिन बुल्गारिया को शामिल किया है। तो बुल्गारिया को विशेष रूप से याद रखिएगा। ग्रे लिस्ट आप सभी जानते हैं, ऐसे क्षेत्राधिकार शामिल होते हैं, इस लिस्ट में वे देश शामिल होते हैं जो एंटी मनी लॉन्ड्रिंग और आतंकवाद को रोकने संबंधी जो काम है, जो कदम है, वो बेहतर तरीके से नहीं उठा पा रहे हैं, तो उनको ग्रे लिस्ट में शामिल कर लिया जाता है। और जो कतई कदम ही नहीं उठाते हैं उनको क्या करता है, ब्लैक लिस्ट, ब्लैक लिस्ट कर दिया जाता है। तो बुल्गारिया को ग्रे लिस्ट में शामिल किया गया है और ब्लैक लिस्ट में तो किसी को नहीं शामिल किया गया, पहले से ही उत्तर कोरिया, ईरान और म्यांमार तीन शामिल हैं, तीनों को याद रखिएगा। इनमें दो तो सीधे सीधे हैं, उत्तर कोरिया और ईरान, इनकी अमेरिका से बनती ही नहीं है, तो अमेरिका के जो विरोधी हैं वो ब्लैक लिस्ट हैं, ऐसे याद रखिएगा। बचा म्यांमार, वो हमारा पड़ोसी है, वो भी ब्लैक लिस्ट की मार झेल रहा है, तो म्यांमार झेले मार किसकी, ब्लैक लिस्ट की। बात करें फाटफ की तो उन्नीस सौ नवासी में इसकी स्थापना हुई थी। टी राजा कुमार जो है इसके अध्यक्ष हैं, जो कि सिंगापुर के हैं। यही सब चीज़ें आपको एडिशनल दे रहा हूँ। अच्छा, यहाँ पर और जो महत्वपूर्ण फैक्ट है वो क्या है, फरवरी 2023 में चालीसवें सदस्य के रूप में, अभी तक उनतालीस सदस्य थे, चालीसवें सदस्य के रूप में इंडोनेशिया को शामिल किया गया, ये भी विशेष रूप से याद रखिएगा। बात करें फाटफ के हेडक्वार्टर की तो पेरिस में है, फ्रांस की राजधानी पेरिस, और पेरिस के अंत में है सा, सा का मतलब है सीन, तो पेरिस जो है वो सीन के, सीन नदी के किनारे है। ज्यूरिख दुनिया का सबसे महंगा और दमिश्क सबसे सस्ता शहर बना है। रिपोर्ट जारी की इकोनॉमिक इंटेलिजेंस यूनिट ने, उसमें सिंगापुर और ज्यूरिख जो कि स्विट्जरलैंड का एक शहर है, इन दोनों को एक साथ पहले स्थान पर सबसे महंगे शहर के रूप में घोषित किया गया है, याद रखिएगा। और सबसे सस्ता शहर सीरिया की राजधानी दमिश्क है, ये भी याद रखिएगा। बात करें भारत में सबसे सस्ता शहर तो अहमदाबाद, और भारत में सबसे महंगा शहर वो है मुंबई, दोनों को याद रखिएगा। दोस्तों ये जो ghatnasar हम लोग कर रहे हैं लगभग लगभग पूरा हो चुका है, तो इसी को अगर आप तीन चार बार देख लेते हैं तब भी आपका कल्याण हो जाएगा। और मैं कहूँगा कि आप यदि मैगजीन लिए हैं तो मैगजीन खोलिए, उसी हिसाब से चीज़ों को अंडरलाइन करते चलिए और वीडियो चला लीजिए। उससे यह है कि आप लगातार दो तीन चार घंटे बैठ के इसको निपटाने में सक्षम हो जाएंगे, अन्यथा कल पे टालते रहेंगे और होगा ये कि परीक्षा से पहले देखेंगे कि ghatnasar कंप्लीट ही नहीं हुआ।
और अभी भरपूर समय है, यदि आप मैगजीन नहीं भी पढ़ रहे हैं तब भी आप तीन से चार बार जो है वीडियो के माध्यम से ही रिवाइज कर लेंगे। और आपकी सुविधा के लिए जो टेलीग्राम चैनल है वहाँ पर मैं ये पीडीएफ भी सेंड कर दे रहा हूँ, तो यदि मैगजीन नहीं है तो पीडीएफ से करिए। तो इस तरह से कर लीजिए भाई, कल्याण हो जाएगा। विश्व की सबसे ऊंची परमाणु सुविधा बोलीविया में, ठीक है, बोलीविया आप लोग जान ही रहे हैं, जो दक्षिण अमेरिका है, दक्षिण अमेरिकी महाद्वीप पर एक देश है। वहाँ पर जो रूस की एक कंपनी है रोसाटाम, उसने एक पर्वत है पर्वत उल्का, वहाँ पर एक अनुसंधान रिएक्टर स्थापित किया है जो विश्व की सबसे ऊंची परमाणु सुविधा बन गई है। बस इतना ही याद रखिएगा। नवरत्न कंपनियों की बात करें तो दो कंपनियों को नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया, दोनों के नाम रखिए, दोनों रेल मंत्रालय के अधीन काम करती हैं। एक तो है इरकान, इरकान इंटरनेशनल लिमिटेड और दूसरी है राइट्स लिमिटेड। इनको क्रमशः पंद्रहवें और सोलहवीं नवरत्न कंपनी का दर्जा दिया गया। तो निचोड़ यह है कि कुल नवरत्न कंपनियों की संख्या कितनी हो गई है, तो सोलह है, याद रखिएगा। जो राइट्स लिमिटेड है वो क्या करती है, परिवहन इंफ्रास्ट्रक्चर इंजीनियरिंग फर्म है जो कि परिवहन, रेलवे और इंजीनियरिंग के क्षेत्र में काम करती है। वहीं जो इरकान है वो क्या करती है, भारतीय रेलवे के निर्माण कार्यों का संचालन करती है। तो ये सब काम बेशक आप भूल जाएं, लेकिन दोनों के नाम जरूर याद रखिएगा, राइट्स और इरकान। इरकान जो है वो सोलहवीं है। अब बात करते हैं भारत में सोलह स्थायी नवरत्न, जिनमें से मुख्य मुख्य को हमको याद कर लेना है। अक्सर पूछ लिया जाता है, चार विकल्प दे दिए जाते हैं और कहा जाता है निम्नलिखित में से कौन सी नवरत्न कंपनी नहीं है। नवरत्न कंपनियां कौन सी, नवरत्न या महारत्न कंपनियां कौन सी होती हैं, जिन ऐसी कंपनियां जिनको सरकार की ओर से विशेष छूट, टैक्स, इंफ्रास्ट्रक्चर प्रदान करने और भी छोटी मोटी छूटें जो है वो सरकार की ओर से दी जाती ताकि ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्शन हो, हो सके और ज़्यादा से ज़्यादा एक्सपोर्ट हो सके और विदेशी मुद्रा अर्जित की जा सके। तो ये इन्हीं सब उद्देश्यों से जो है वो नवरत्न और महारत्न कंपनियों का दर्जा दिया जाता है। तो एक तो वेल को याद रखना है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, ये भी नवरत्न कंपनी है। और दूसरा हाल को याद रखना है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड, जिसकी इकाई जो है एक दुमकुर, दुमकुर, दुमकुर है शायद, कहाँ, कर्नाटका में, जहाँ पर एशिया की सबसे बड़ी हेलीकॉप्टर निर्माण कंपनी स्थापित की गई है, याद रखिएगा। दुमकुर नहीं, तुमकुर, कर्नाटक में तुमकुर। एम टी एन एल को याद रखना है, महानगर टेलीफोन निगम लिमिटेड, ये भी नवरत्न कंपनी में शामिल है, याद रखिएगा। V S N L Bharat Sanchar Nigam limited नवरत्न में शामिल नहीं है, बल्कि उसकी जो बहन है एम टी एन एल वो शामिल है। बाकी नालको को याद कर लीजिएगा, N M D C national mineral development corporation भी शामिल है। और राष्ट्रीय केमिकल्स एंड फर्टिलाइजर्स आर सी एफ जो कि चौदहवीं थी, इन दोनों से पहले थी, इसको भी याद रखिएगा, ये भी नवरत्न कंपनियों में शामिल है। विश्व बौद्धिक संपदा संकेतक रिपोर्ट बीपो के द्वारा इसको जारी किया जाता है और इसमें जो है बताया गया है कि भारत के निवासियों द्वारा पेटेंट आवेदनों में 2022 में लगभग इकतीस परसेंट की वृद्धि दर्ज की गई। दायर किए गए आवेदनों में सर्वाधिक पेटेंट किस देश ने फाइल किए हैं, तो वो चीन है, तुर्की दूसरे स्थान पे है। बात करें जीआई टैग की तो 2022 में सर्वाधिक जीआई टैग जो है वो चीन में दिए गए हैं, ये भी याद रखिएगा। वाइन और स्पिरिट, इन दो चीज़ों को ज़्यादा जीआई टैग दिए गए हैं। जीआई टैग आप सभी को पहले ही बता चुका हूँ, आधे से ज़्यादा जीआई टैग जो है वाइन और स्पिरिट को दिए गए हैं। वैश्विक यूनिकॉर्न रैंकिंग।
जारी की गई और इसमें कहा गया कि यूनिकॉर्न के मामले में भारत तीसरे स्थान पर है। यूनिकॉर्न आप सभी जानते हैं ऐसे स्टार्टअप्स जिनकी जो वैल्यूएशन है वो एक बिलियन डॉलर से अधिक है, याद रखिएगा, वो यूनिकॉर्न कहे जाते हैं। वैश्विक रैंकिंग में पहली कौन सी कंपनी है जो शीर्ष पर है भारत की? तो बाईजूज छत्तीसवें स्थान पर है। चीन का दूसरा स्थान है, भारत तीसरा है ही है। अब सवाल बनता है पहला स्थान किसका है? तो अमेरिका का है। तो यूएसए, चाइना और फिर इंडिया तीसरे स्थान पर यूनिकॉर्न के मामले में। विद्युत मंत्रालय ने आंकड़े जारी किए हैं, इनको आपको याद कर लेना है। देश में विद्युत की कुल क्षमता कितनी है अभी विद्युत उत्पादन की, तो याद रखना है। यदि मेगावाट में पूछा जाए तो चार सौ सत्रह छः छः आठ, इस तरह से याद रखिएगा। कुछ याद ना रहे तो चार सौ सत्रह याद रहना चाहिए। यदि गीगावाट पूछ लिया जाए तो चार सौ सत्रह गीगावाट। और इसमें कहा गया है कि सर्वाधिक क्षमता जो है वो जीवाश्म ईंधनों से तैयार की गई है। उसके बाद दूसरा स्थान नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों का है, जिसमें विंड एनर्जी, सोलर एनर्जी ये सब आती है। तीसरा स्थान जल विद्युत का है और चौथा स्थान जो है नाभिकीय विद्युत का है, न्यूक्लियर पावर का। तो कभी-कभी क्रम आपसे सेट करने के लिए दे दिया जाता है, तो इस तरह से भ्रमित मत होइएगा, एकदम चीज़ों को क्रिस्टल क्लियर कर लीजिए। परसेंट में देख लीजिए, सर्वाधिक जो प्रतिशत है वो जीवाश्म विद्युत का है, दूसरा स्थान जल विद्युत का है ग्यारह परसेंट। तो कुछ याद रहे ना रहे, छप्पन परसेंट ये जीवाश्म विद्युत का जरूर याद रखिएगा और दूसरा जल विद्युत का। बाकी सबसे कम यहाँ पर भी वही हाल है, नवीकर नाभिकीय विद्युत ऊर्जा की क्षमता है। विद्युत उत्पादन में भारत का स्थान चौथा है, तो अमेरिका का पहला है, चीन का दूसरा है और भारत का तीसरा। यही चीज़ कहाँ पर लागू है? यही यूनिकॉर्न के मामले में भी है, वहाँ पर भी भारत को तीसरा स्थान ही प्राप्त है, याद रखिएगा, अभी आपको पहले बता चुका हूँ। काकरापार संयंत्र कहाँ स्थित है? पहला क्वेश्चन गुजरात में। इसकी तीसरी इकाई का उत्पादन, इकाई में उत्पादन शुरू हुआ है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। सात सौ मेगावाट की क्षमता इसकी चालू होने से बढ़ गई है, ये भी याद रखिएगा। हुरून इंडिया परोपकार सूची, परोपकार मतलब जो लोग दूसरों के कल्याण के लिए काम करते हैं, तो इस मामले में एच सी एल के संस्थापक शिव नादर, शिव आप लोग जान ही रहे हैं जिनको अवघड़दानी भी कहा जाता है, तो भगवान शिव जो है वो पहले स्थान पे हैं, इन्होंने पहला स्थान प्राप्त किया है। और विप्रो के संस्थापक अजीज प्रेम जी, इन्होंने दूसरा स्थान प्राप्त किया है, ये दूसरे दान करता है, ऐसे याद रखिएगा। महिलाओं की बात करें तो जो फिलेम फिलेंथ्रोपीज कंपनी है उसके संस्थापक रोहिणी नीलकेणी नीलेकणी वो पहले स्थान पे हैं। बात करें परोपकार राजधानी की तो सर्वाधिक परोपकार जो है वो मुंबई के निवासियों ने किए हैं, याद रखिएगा, तो इसीलिए उसको परोपकार राजधानी कहा गया है। अब अगला आर्टिकल है विदेशी ऋण का, अक्सर यहाँ से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। आरबीआई ने अपनी एक रिपोर्ट जारी की और उसमें कहा है कि जून 2023 के अंत तक भारत पर कुल विदेशी ऋण जो है वो छह सौ उनतीस अरब डॉलर है, याद रखिएगा, चाहे अरब डॉलर कह लीजिए चाहे बिलियन डॉलर कह लीजिए।
छः पॉइंट दो नौ बिलियन डॉलर कह सकते हैं आप। और इसमें कहा गया कि पहली तिमाही के दौरान विदेशी ऋण में जो वृद्धि हुई है वो रुपए की अन्य जो मुद्राएं हैं उनमें रुपए की तुलना में उनके मूल्य में वृद्धि के कारण जो है, मूल्य में हुई वृद्धि के कारण कम रही है। क्या कहना चाहता है, सीधी सी बात यह है कि यदि दो डॉलर का ऋण हमने लिया है और वर्तमान में उस एक डॉलर की कीमत है अस्सी रुपये, तो दो डॉलर अगर हमको चुकाना है तो हम अभी कितने में चुकाएंगे, दो अट्ठे सोलह, एक सौ साठ रुपये हम चुकाएंगे, तब जाके दो डॉलर कंप्लीट हो जाएगा, हम लोन चुकता कर देंगे। यदि इसी डॉलर की कीमत बढ़ जाए, यही दो डॉलर, यही एक डॉलर जो अस्सी में मिल रहा था वो अब नब्बे का मिलने लग जाए, तो इससे क्या होगा, हमको ऋण चुकाने में पहले एक सौ साठ रुपये पे करने थे, अब जो है दोस्तों एक सौ अस्सी रुपये पे करने लगे, पे करने पड़ेंगे। तो इस तरह से देखिए एक सौ साठ से एक सौ अस्सी हो गया, इसका मतलब क्या हुआ कि हमारा जो ऋण है वो बढ़ गया। तो यही कारण इस लाइन में बताया गया है। अगला यहाँ से क्वेश्चन बन सकता है कि भारत पर कुल विदेशी ऋण जीडीपी का कितना परसेंट है, तो अट्ठारह परसेंट, साढ़े अट्ठारह परसेंट याद रखिएगा। और इन ऋणों में टाइम के अनुसार कौन सा ऋण ज़्यादा है, तो दीर्घकालिक ऋण जो है वो सर्वाधिक है, अल्पकालिक ऋण दूसरे स्थान पर है। दीर्घकालिक ऋण जो है कुल विदेशी ऋण में अस्सी परसेंट की भागीदारी रखता है, बाकी बीस परसेंट अल्पकालिक ऋण मतलब कम समय के लिए लिया गया ऋण है। अगला जो पॉइंट याद रखना है, कुल विदेशी ऋण का सर्वाधिक डॉलर में लिया गया है और दूसरा स्थान रुपए का है, ये भी याद रखिएगा। और ऋण सेवा अनुपात डेट सर्विस रेशियो जो है वो 2023 के अंत तक, जून 2023 के अंत तक कितना है, तो लगभग सात परसेंट, ये भी याद रखिएगा। तो ये अट्ठारह परसेंट आपको जीडीपी का याद रखना है, ऋण जो है हमारा कितना है जीडीपी का साढ़े अट्ठारह परसेंट, डेट सर्विस रेशियो कितना है तो लगभग सात परसेंट। ये दोनों आंकड़े आपको विशेष रूप से याद रखने हैं एशिया में, और वो छः सौ उनतीस भी याद रखना है। विस्तारा कंपनी दोस्तों हेलीकॉप्टर वाली विमानन सेवाएं प्रदान करने वाली कंपनी है। इसके विलय को प्रतिस्पर्धा आयोग कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया जो कि 2002 के एक्ट 2002 के एक्ट के तहत स्थापित की गई थी 2003 में। ये जो है भारत में स्वस्थ प्रतिस्पर्धा को सुनिश्चित करने का काम करती है, मतलब धोखाधड़ी और ये जो कालाबाजारी वगैरह इन सब चीज़ों पर लगाम लगाती है। तो विस्तारा के विलय को मंजूरी दे दी गई है। एयर इंडिया लिमिटेड का अस्तित्व बना रहेगा, एयर इंडिया में विस्तारा का विलय हो जाएगा। यह भारत की सबसे बड़ी अंतर्राष्ट्रीय कैरियर और दूसरी बड़ी डोमेस्टिक कैरियर विमानन सेवा कंपनी बन जाएगी। कौन? एयर इंडिया। बात करें एयर इंडिया लिमिटेड की तो ये 2022 से पहले सार्वजनिक क्षेत्र की विमानन सेवा कंपनी थी, लेकिन 2022 में टाटा ने इसको खरीद लिया, ठीक है। और बाद में विस्तारा की बात करें तो विस्तारा जो है वो टाटा सन्स और सिंगापुर की एक संयुक्त कंपनी है, ठीक है। तो विस्तारा भी टाटा की, लेकिन उसमें सिंगापुर भी शामिल है, और एयर इंडिया भी टाटा की है, तो अब दोनों में दोनों का विलय हो गया है, याद रखिएगा। देश में खाद्यान्नों का रिकॉर्ड उत्पादन हुआ है, यहाँ से भी अक्सर क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। तो कृषिगत उपजों का अंतिम अनुमान जो है यहाँ पर कृषि एवं किसान कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी किया गया। और खाद्यान्नों का उत्पादन रिकॉर्ड कितना हुआ है, तीन सौ उनतीस मिलियन टन, चाहे 330 आप याद कर सकते हैं, तो 330 million ton. Most important fact ये हो गया। कुल खाद्यान्न उत्पादन अब तक का रिकॉर्ड कितना हुआ, 330 मिलियन टन।
अब आपको गेहूं, चावल और मक्का की बात करें तो इनका सर्वाधिक उत्पादन हुआ है, इनके उत्पादन में वृद्धि दर्ज की गई, ये भी याद रखिएगा। चावल का उत्पादन रिकॉर्ड 135 मिलियन टन रहा, तो चावल का भी याद रखना है। उसके बाद गेहूं का उत्पादन जो है वो 110 मिलियन टन रहा, ये भी याद रखना है। और मोटे अनाजों का उत्पादन उत्पादन जो है वो सत्तावन मिलियन टन रहा है, तीसरा फैक्ट ये याद रखना है। और श्री अन्न, ये भी मोटे अनाजों की ही श्रेणी में रखे जाते हैं, इनका उत्पादन सत्रह मिलियन टन रहा। तो ये कुछ ऐसे फैक्ट हैं जो आपको रट लेने हैं, इनको बार बार देखिएगा तभी याद होंगे, नहीं तो भूल जाएंगे। गन्ने का कुल उत्पादन दोस्तों 490 मिलियन टन रहा, ये भी याद रखिएगा, इसमें भी वृद्धि दर्ज की गई। तो कभी-कभी कथन के रूप में दे दिया जाता है कि पिछले अनुमानों के आधार पर गन्ने के उत्पादन में वृद्धि दर्ज की गई या फिर कमी दर्ज की गई, तो इस तरह से आपको भ्रमित करने के लिए कथन बना के दे देता है। तो यहाँ पर लबोलुआब ये है कि लगभग लगभग सभी चीज़ों में, चाहे उसमें गन्ना ही क्यों ना हो, वृद्धि ही दर्ज की गई, ऐसे याद रखिएगा। बागवानी उपजों की बात करें तो ऊपर हमने खाद्यान्न खाद्यान्नों को देखा, यहाँ पर बागवानी फसलों को देखना है, सब्जी, फल, फूल इत्यादि। तो इनमें कितना उत्पादन दर्ज किया गया, तो तीन सौ इक्यावन मिलियन टन, याद रखिएगा। बागवानी फसलों में फलों, सब्जियों, फूलों, शहद इत्यादि को शामिल किया जाता है। R R T S regional rapid transit system full form भी याद रखिएगा। इसके तहत नमो भारत रेलगाड़ी का परिचालन जो है वो प्रारंभ हुआ है। दिल्ली एन सी आर में विभिन्न शहरों के बीच तीव्र गति से यात्रा के लिए रीजनल रैपिड ट्रांजिट सिस्टम को शुरू शुरू किया गया। दिल्ली मेरठ, दिल्ली से गाजियाबाद, ये भी याद रखिएगा, और गाजियाबाद से मेरठ के बीच ये पूरा एक ट्रैक है जिस पर आर आर टी एस को शुरू किया जाएगा। लेकिन उसके एक हिस्से को जिसकी लंबाई है सत्रह किलोमीटर, उसका उद्घाटन जो है मोदी जी ने इक्कीस अक्टूबर को किया, याद रखिएगा। तो ये जो उद्घाटन हुआ है दिल्ली मेरठ के साहिबाबाद से दुहाई डिपो के बीच सत्रह किलोमीटर का मोदी जी ने उद्घाटन किया। और जो पूरा आर आर टी एस रूट है उसकी लंबाई कितनी है, बयासी किलोमीटर, तो उसमें से सत्रह किलोमीटर का उद्घाटन मोदी जी ने किया। और जो रेलगाड़ियाँ चली, उन जो रेलगाड़ियाँ चलेंगी इस पर, उनको नमो भारत नाम दिया गया है। और आप सभी जानते हैं जैसे मेट्रो रेल जो है वो एक शहर में चलती है, एक शहर में चलती है, उससे क्या होता है, यातायात का दबाव कम होता है और उत्सर्जन में कमी आती है। वहीं ये जो आर आर टी एस है ना, ये कई शहरों के बीच चलेगा, तो दिल्ली, गाजियाबाद, मेरठ के बीच चलेगा, तो इससे भी यही फायदे होंगे। बस ये है कि यात्रियों की संख्या जो है वो ज़्यादा रहेगी। और इस तरह के आर आर टी एस जो है वो आठ बनाए जाएंगे, ये भी याद रखिएगा। विपणन वर्ष चौबीस पच्चीस के लिए रबी उपजों का न्यूनतम समर्थन मूल्य M S P minimum support price जो है वो घोषित किया है। कौन घोषित करता है, अक्सर क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। कृषि लागत और मूल्य आयोग, ये आपको याद रखना है। कितनी फसलों का जारी किया जाता है, तो बाईस फसलों का, ये भी आपको याद रखना है। रबी की बात करें तो रबी में उन फसलों को शामिल किया जाता है जो अक्सर अक्टूबर से नवंबर के बीच, मतलब ठंडी में जो बोई जाती हैं, और मार्च से अप्रैल के बीच काट लिया जाता है। जैसे अभी आप यदि ग्रामीण क्षेत्रों में होंगे तो आप देख रहे होंगे जो भी फसलें होंगी वो रबी की ही होंगी, चाहे आलू हो, चाहे गेहूँ हो, ठीक है, चाहे मटर हो, ये सब रबी फसलों में ही आते हैं। तो इनमें जो गेहूँ है उसका एम एस पी कितना घोषित किया गया है, तो बाईस सौ पचहत्तर रुपये, और इसमें पिछले वर्ष की तुलना में एक सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल की वृद्धि दर्ज की गई, याद रखिएगा।
जो कि किसानों को उत्पादन लागत पर 102 प्रतिशत का प्रतिफल किसानों को देगा। मतलब जितनी लागत होगी उसका 102 परसेंट जो है किसानों को प्राप्त होगा। चना का एमएसपी चौवन सौ चालीस, तो चना में भी चा है और चौवन में भी चा है, तो दोनों को जोड़कर याद रखिएगा, चौवन सौ चालीस। सरसों या फिर रेपसीड की बात करें तो छप्पन सौ पचास रुपये प्रति क्विंटल। न्यूनतम समर्थन मूल्यों में सर्वाधिक जो वृद्धि जो है वो मसूर के मूल्य में देखी गई, कितनी? चार सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल। गेहूं में कितनी? एक सौ पचास, और जो मसूर है उसमें चार सौ पच्चीस विशेष रूप से याद रखिएगा। और यहीं पर हम लोग मसूर का भी देख लेते हैं, मसूर का है कितना? चौंसठ सौ पच्चीस रुपये प्रति क्विंटल। अब यहाँ पे एक क्वेश्चन और पूछा जा सकता है कि न्यूनतम समर्थन मूल्य में सबसे कम वृद्धि जो है किसमें देखी गई, किस फसल के मूल्य में देखी गई? तो चना, आपको ऊपर भी बता चुका हूँ, चना चौवन सौ चालीस। तो इस तरह से आप एमएसपी याद रखिएगा। अब श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट की बात करें, पहला क्वेश्चन, इसको जारी कौन करता है? तो मॉस्पी जारी करता है, जिसको सांख्यिकी एवं कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय कहा जाता है, ministry of statistics and programme implementation, MoSPI. और इसने जो है श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट जारी की, जिसमें कहा गया है कि महिला श्रम बल भागीदारी, मतलब जो लोग काम करते हैं उनमें महिलाओं की भागीदारी कितनी है। तो उन्नीस बीस से लेकर दो हज़ार बाईस तेईस के बीच का आंकड़ा दिया गया है और इसमें कहा गया है कि चार पॉइंट दो परसेंट की वृद्धि हुई है। जहां भारत में पहले महिलाओं की श्रम बल में भागीदारी साढ़े चौबीस परसेंट थी, वो सैंतीस परसेंट हो गई है। याद रखिएगा, कुछ और मत याद रखिएगा, बस इतना याद रखिएगा, साढ़े चौबीस से सैंतीस परसेंट हो गई है। और उसमें भी सैंतीस वाला जरूर याद रखिएगा। कारण क्या है? महिलाओं को कौशल विकास, शिक्षा और कार्यस्थल पर उनके लिए सुविधाएं, ये सब कदम सरकार ने उठाए, इसी वजह से महिलाओं की श्रम बल में भागीदारी बढ़ी है। और ये सब चीज़ें जो हैं, जब आप महिला सशक्तिकरण पर कोई निबंध लिखें तो उसमें फैक्ट के रूप में डालकर अच्छे नंबर पाने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। विदेशी व्यापार की बात करें, आंकड़े जारी किए हैं, वाणिज्य मंत्रालय ने जारी किए हैं। अप्रैल से सितंबर के बीच वस्तुओं और सेवाओं के निर्यात में हम लोग देखेंगे। यहाँ पर केवल वस्तुओं की बात की गई है, इसलिए इनको छोड़ देंगे। हम वस्तुओं और सेवाओं दोनों को देखेंगे। सेवाएं आप लोग जान ही रहे हैं, सेवाओं का भी निर्यात होता है। सेवाएं क्या होती हैं? जैसे परिवहन हो गया, मजदूरी हो गई, जैसे हम अपनी सेवा किसी को बेचें, जैसे जोमेटो वाले काम कर रहे हैं, आप लोग बखूबी समझ गए होंगे सेवा क्षेत्र को। तो इसमें कहा गया है कि जो यहाँ पर वस्तुगत व्यापार घाटा को भी हम लोग छोड़ सकते हैं, सीधे यहाँ से बात करते हैं। वस्तु एवं सेवाओं के व्यापार के आंकड़ों को मिलाकर देखें तो छमाही में कुल निर्यात कितना हुआ? तीन सौ छिहत्तर अरब डॉलर, याद रखिएगा। और कुल आयात कितना हुआ है? चार सौ सोलह। यहाँ पर देखिए आयात हमारा ज़्यादा है और निर्यात कम है, तो आयात और निर्यात के बीच जो अंतर होता है उसी को कहते हैं व्यापार घाटा। तो ये जो चार सौ सोलह है इसमें से तीन सौ छिहत्तर को जब घटा दिया जाएगा तो ये जो व्यापार घाटा है वो निकल कर सामने आ जाएगा, लगभग चालीस अरब डॉलर का व्यापार घाटा इस दौरान देखा गया। तो ये व्यापार घाटा भी याद रखिएगा कितना है, चालीस। और निर्यात कितना हुआ तीन सौ छिहत्तर, आयात कितना हुआ चार सौ सोलह। ये तीन फैक्ट जो है आप याद रखिएगा।
और अगर आप चाहें तो इससे पहले जो वस्तुओं और सेवाओं के अलग अलग आंकड़े दिए गए हैं इनको भी देख सकते हैं, लेकिन जो वस्तु और सेवा दोनों के आंकड़े दिए गए हैं जहाँ पर तीन सौ छिहत्तर और चार सौ सोलह दिया गया और उनतालीस, इसको कतई नहीं छोड़ना है। सिडबी और जोकाटा ने एमएसएमई आर्थिक गतिविधि सूचकांक लॉन्च किया, उसका नाम क्या है? संपूर्ण। तो यदि पूछ लिया जाए संपूर्ण क्या है तो एक आर्थिक गतिविधि सूचकांक है। सिडबी आप सभी जानते हैं, small industry and development S I D B I, small industry and development bank of India है। इसकी फुल फॉर्म, इसका हेडक्वार्टर जो है वो उत्तर प्रदेश की राजधानी लखनऊ में है। उन्नीस सौ नब्बे में इसकी स्थापना हुई थी। जो एम एस एम ईज हैं, जो सूक्ष्म लघु और मध्यम उद्योग हैं, उनको ऋण उपलब्ध कराना इसका उद्देश्य है। तो इसने एक सूचकांक जारी किया है जिसका नाम है संपूर्ण, याद रखिएगा। जो एम एस एम ईज हैं दोस्तों, ये भारत के कुल निर्यात में चालीस परसेंट की भूमिका निभाते हैं, ये भी याद रखिएगा। ग्लोबल हंगर इंडेक्स अक्सर पूछ लिया जाता है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। दो हज़ार तेईस जारी कौन करता है? जर्मनी की एक संस्था है, जर्मनी और आयरलैंड, जर्मनी की और एक आयरलैंड की। तो जर्मनी वाली याद रखिएगा, बेल्थन ग्रे लाइफ ऐसे नाम है इसका। तो इस पूरे को याद रखने के लिए वेल्थ हंगर लाइफ ऐसे याद रखिएगा। हंगर की बात हो रही है तो उसकी जो संस्था है उसका नाम भी हंगर ही है, ऐसे याद रखिएगा। तो कितने देशों को शामिल किया गया इस सूचकांक में? पहला सवाल एक सौ पच्चीस। पहला सवाल तो यह है कि जारी कौन करता है, तो हंगर लाइफ जारी करता है। दूसरा सवाल कितने देश शामिल हैं, एक सौ पच्चीस। तीसरा सवाल भारत को चौथा स्थान प्राप्त हुआ है, एक सौ एक सौ ग्यारहवां स्थान प्राप्त हुआ है। पिछले वर्ष चौथा स्थान प्राप्त हुआ था तो एक सौ सातवां स्थान प्राप्त हुआ था। और सबसे खराब स्थिति किसकी बताई गई है, तो अफगानिस्तान की, जो पड़ोसी देश हैं उनमें। बाकी श्रीलंका, म्यांमार, नेपाल, बांग्लादेश, पाकिस्तान को भी हमसे ऊपर बताया गया है। भारत सरकार ने जो है इसको खारिज किया है। सेंट्रल जो अफ्रीकी रिपब्लिक है वो एक सौ पच्चीसवें स्थान पे है। सूचकांक को जो है भारत सरकार ने खारिज किया है और कहा है कि ये भेदभावपूर्ण तरीके से तैयार किया हुआ सूचकांक है। जब सूचकांक का मान पचास से अधिक होता है तो वो एक्सट्रीमली अलार्मिंग भूख की स्थिति में शामिल किए जाते हैं, ये भी याद रखिएगा। भारत सहित कुल चौंतीस देश हैं जिनको सीरियस स्थिति वाला देश माना गया है, याद रखिएगा। तो यदि पूछ लिया जाए कि भारत को ग्लोबल हंगर इंडेक्स में किस श्रेणी में रखा गया है, तो सीरियस श्रेणी में रखा गया है। भारत के लिए सूचकांक का मान कितना है, तो अट्ठाईस पॉइंट सात। चार मापदंडों को आधार बना के ये सूचकांक जारी किया जाता है। अंडर न्यूट्रिशन मतलब पोषण की कमी, चाइल्ड वेस्टिंग और चाइल्ड स्टंटिंग। चाइल्ड वेस्टिंग क्या होती है दोस्तों? लंबाई बढ़ जाना लेकिन पतला रह जाना। चाइल्ड स्टंटिंग क्या होता है? लंबाई कम रहना लेकिन मोटा हो जाना, इसको चाइल्ड स्टंटिंग कहते हैं। चाइल्ड मोर्टेलिटी, शिशु मृत्यु दर, शिशु जो मृत्यु है, बच्चे की मृत्यु है, वो इसमें शामिल रहती है, याद रखिएगा। और जो वेस्टिंग और जो स्टंटिंग है, इसमें किस वर्ग, आयु वर्ग के बच्चे शामिल किए जाते हैं, तो पाँच वर्ष से कम के, ये भी याद रखिएगा। भारत सरकार ने गणना का जो तरीका है उसको त्रुटिपूर्ण बताते हुए देश की छवि को खराब करने का प्रयास जो है इस हंगर इंडेक्स के लॉन्च होने पर एजेंसियों पर लगाया है। Kantar brands report, Tata consultancy service को इस रिपोर्ट ने सबसे मूल्यवान भारतीय ब्रांड घोषित किया है, याद रखिएगा।
दूसरा स्थान H D F C bank का है। प्रधानमंत्री गरीब कल्याण अन्न योजना की बात करें तो क्यों चर्चा में रही है? पाँच वर्ष के लिए इसका विस्तार कर दिया गया है। लगभग इक्यासी करोड़ गरीबों को प्रतिमाह पाँच किलोग्राम जो राशन कार्ड से मिलता है वो तो मिलता ही है, ये अतिरिक्त पाँच किलोग्राम जो राशन है वो उपलब्ध कराने के लिए इस योजना को पाँच साल और आगे बढ़ा दिया गया है, दो हज़ार उनतीस तक के लिए बढ़ा दिया गया है। अब सोचिए इक्यासी करोड़ जनसंख्या जो है वो पाँच किलो अन्न पर निर्भर करती है, तो ग्लोबल हंगर इंडेक्स ये कैसा विरोधाभास है, आप लोग इस पर थोड़ा विचार कीजिएगा। विरोधाभास की स्थिति पैदा हो जा रही है। ठीक है, एक सौ तीस या फिर एक सौ चालीस करोड़ की आबादी और उसमें अस्सी करोड़ आबादी ऐसी है जो राशन जो सरकार के द्वारा दिया जा रहा है उस पर निर्भर है, तो हम कहाँ खड़े हैं इस पर विचार करने की ज़रूरत है। और ये जो पाँच साल के लिए विस्तार किया गया है ना, इस पर लगभग बारह लाख करोड़ रुपए सरकार खर्च करेगी। और ये जो वितरण होता है ये राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम के तहत वितरण किया जाता है। ठीक है, और ये एक्ट कब बना था ये भी पूछ लिया जाता है, दो हज़ार तेरह में, याद रखिएगा। और वो जो राशन कार्ड से मिलता है ना, उसमें इस बार मोटे अनाज को भी शामिल कर लिया गया है, ये भी याद रखिएगा, पिछली क्लास में आपको बताया था। सोलहवें वित्त आयोग, एक मिनट, इसी के साथ सरकार ने सोलहवें वित्त आयोग के लिए सेवा शर्तों को भी मंजूरी दे दी है, इसको हम लोग आगे पढ़ लेंगे। अब बात करते हैं साब की, तो ये एक स्वीडन की कंपनी है। ये पहली ऐसी विदेशी कंपनी बनी है जिसने रक्षा क्षेत्र में सौ परसेंट एफ डी I प्राप्त किया है, इसलिए चर्चा में रही है। वैश्विक चीनी उद्योग निकाय की अध्यक्षता भारत को मिली है, याद रखिएगा, दो हज़ार चौबीस के लिए। चीनी और संबंधित उत्पादों का ये शीर्ष निकाय है, कौन? अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन। इसकी अध्यक्षता जो है वो भारत कर रहा है दो हज़ार चौबीस के लिए। भारत दुनिया में चीनी का सबसे बड़ा उपभोक्ता और दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक है, याद रखिएगा। खाने में हम आगे हैं, उत्पादन में दूसरे स्थान पर हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका और ब्राजील के बाद इथेनॉल जो चीनी गन्ने से बनाई जाती है, उसकी जो खोई वगैरह होती है, उसका जो चीनी बनाने के बाद जो बाई प्रोडक्ट रहता है उसी का इस्तेमाल इथेनॉल बनाने में किया जाता है। और इसी इथेनॉल को जो है पेट्रोल में दो हज़ार पच्चीस तक बीस परसेंट मिलाने का लक्ष्य जो है वो भारत ने रखा है। इसको मिला के पेट्रोल का दहन जो है वो अच्छे से होने लगता है। तो इस फैक्ट को भी याद रखिएगा। और एक चीज़ और याद यहाँ पर कर लीजिएगा, मैं यहाँ पर खोज के लिखना भूल गया, अंतर्राष्ट्रीय चीनी संगठन, इसका हेडक्वार्टर जरूर देख लीजिएगा, आप लोग खोज लीजिएगा इसको। इस्पात मंत्रालय ने राष्ट्रीय धातु विज्ञान पुरस्कार जारी किए, कितने लोगों को प्रदान किया? तो पांच प्रतिष्ठित धातुविदों को प्रदान किया गया है, याद रखिएगा। उनमें जो देवाशीष भट्टा भट्टाचार्य, ठीक है, राष्ट्रीय धातु विज्ञानी पुरस्कार। धातु दोस्तों उसको पिघलाना विघलाना कैसे होता है? भट्टी से। तो भट्टी में भट्टा भट्टी लगा हुआ है, इसी भट्टी का भट्टा कर देना तो आपको <laughs> याद हो जाएगा, देवाशीष भट्टाचार्य। इनका नाम याद रखिएगा, बाकी आप सबको छोड़ भी सकते हैं, लेकिन ये संख्या जरूर याद रखिएगा, पांच धातुविदों को प्रदान किया गया है। आर्थिक स्वतंत्रता सूचकांक जारी कौन करता है? फ्रेजर इंस्टीट्यूट, कनाडा का एक थिंक टैंक है, जैसा हमारे यहाँ नीति आयोग है वैसा ही कनाडा में है थिंक टैंक, उसने जारी किया है। कुल कितने देश शामिल किए गए? एक सौ पैंसठ देश शामिल किए गए। और इसमें पहले स्थान पर आर्थिक स्वतंत्रता के मामले में पहला स्थान दोस्तों किसे प्राप्त हुआ है? पहले भारत का देख लेते हैं। भारत को सत्तासीवां स्थान प्राप्त हुआ है, पिछले वर्ष छियासीवां था, मतलब एक पायदान हम लोग नीचे गए हैं।
स्वस्थ धन पहुंच, अंतर्राष्ट्रीय व्यापार की स्वतंत्रता, मतलब पैसा कमाने की स्वतंत्रता कितनी है, मोटे मोटे शब्दों में कहें उसी को आर्थिक स्वतंत्रता कहा जा रहा है। शीर्ष स्थान सिंगापुर को प्राप्त हुआ है। पड़ोसी देशों की तुलना में भारत की स्थिति चलो यहाँ पर बेहतर है, याद रखिएगा। और सबसे निम्न स्थान जो है किसे प्राप्त हुआ है? वेनेजुएला को। इसकी जो राजधानी है वो कराकस है और इसकी मुद्रा भी याद रखिएगा बोलीवर। राजधानियों और मुद्रा पर एक वीडियो उपलब्ध कराई है, उसको देख लीजिएगा, वोली बोलीवर, उसको देख लेंगे तो एक क्वेश्चन लगभग लगभग आपका तैयार हो जाएगा, जो कि प्राय समीक्षा अधिकारी की परीक्षा में पूछ लिया जाता है। वर्ल्ड कोल एसोसिएशन का नाम नया कर दिया गया है फ्यूचर कोल, याद रखिएगा। ये कोयला क्षेत्र के लिए वैश्विक मंच है वर्ल्ड कोल एसोसिएशन, इसका नाम जो है बदल दिया गया है। विश्व कोयला संघ एक अंतर्राष्ट्रीय गैर लाभकारी नॉन प्रॉफिट और गैर सरकारी संघ है, एक एनजीओ है, इसका हेडक्वार्टर लंदन में है। भारत की सबसे बड़ी कोयला कंपनी, खनन company C I L Coal India Limited जो है इसकी सदस्य है, याद रखिएगा। इसका नाम जो है वो बदल दिया गया है, उस नाम को भी याद रखिएगा। एस्क्रो प्राधिकरण, भारत का प्रथम डिजिटल एस्क्रो प्राधिकरण कौन बना है? एस्क्रो पे। वित्तीय सेवा केंद्र प्राधिकरण गिफ्ट सिटी ने इसको पहला दर्जा दिया है डिजिटल एस्क्रो नियामक फिनटेक प्राधिकरण के रूप में, याद रखिएगा। ये एस्क्रो प्राधिकरण क्या होते हैं दोस्तों? जो व्यापार करने वाले लोग होते हैं उनके बीच धन इकट्ठा करने की एक तीसरी पार्टी होते हैं, ठीक है। अगर ए किसी को बेच रहा है कोई चीज़, किसी बी को बेच रहा है, तो पहले पैसा जो है इसके पास जमा हो जाएगा, इसी को एस्क्रो प्राधिकरण कहा गया है। तो पहला डिजिटल बन गया है कौन सा? एस्क्रो पे। पहला सैटेलाइट आधारित गीगाबाइट गीगाबिट ब्रॉडबैंड सेवा पहली लॉन्च की है किसने? रिलायंस जियो ने। अभी तक ऑप्टिकल फाइबर से ये इंटरनेट उपलब्ध करा रही थी और अब जो है सैटेलाइट के माध्यम से इंटरनेट उपलब्ध कराएगी। इसका नाम क्या है? जियो स्पेस फाइबर, याद रखिएगा। भारत के पहले रेफरेंस गैसोलीन और डीजल ईंधन की शुरुआत की गई है पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हरदीप सिंह पुरी ने की है। इसका उत्पादन इंडियन ऑयल के ऑयल की दो रिफाइनरियां हैं, एक पारादीप में जो कि ओडिशा में है, एक पानीपत। तो पानी और पारा दोनों को जोड़ के याद रखिएगा, पानीपत हरियाणा में है और पारादीप ओडिशा में है। इन रिफाइनरियों में इसका उत्पादन किया जाएगा। रेफरेंस ईंधन क्या होता है साथियों? रेफरेंस ईंधन जो है हाई प्योरिटी वाला ईंधन होता है। जैसे हम लोग पेट्रोल प्राप्त करते हैं, ये मिलावट वाला पेट्रोल होता है, लेकिन ये जो हाई प्योरिटी वाला ईंधन होगा रेफरेंस ईंधन, इसका इस्तेमाल वाहनों के परीक्षण में, कोई नया वाहन बन के तैयार हुआ तो उसके परीक्षण में, उसकी स्ट्रेंथ जांचने में और माइलेज वगैरह जाँच करने में इस ईंधन का इस्तेमाल किया जाता है। अभी तक हम लोग इसको मंगाते थे, लेकिन अब अपने यहाँ इसका उत्पादन शुरू हो जाएगा। समावेशन की बात करें, विविधता और समावेशन में सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता का पुरस्कार Maharatna company R E C limited, R E C rural electrification India, rural electrification corporation limited को एसोचैम द्वारा दिया गया है। विविधता और समावेश में नीतियों के लिए सर्वश्रेष्ठ नियोक्ता, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा डिफरेंट डिफरेंट क्षेत्रों से लोगों को समावेशित करती है अपने अंदर, अपने में, मतलब ज़्यादा से ज़्यादा अलग अलग वर्गों के लोगों को रोजगार दिया है। नियोक्ता है मतलब नियुक्ति की है इसने, तो किसे दिया गया है? आर ई सी लिमिटेड को यह पुरस्कार दिया गया है। जोखिम प्रबंधन में असाधारण काम के कारण इसको पहले गोल्डन पीकॉक अवार्ड भी मिल चुका है, ये भी याद रखिएगा। अब बात करते हैं अंकटाड की, जो कि यूनाइटेड नेशन की एक संस्था है। ये वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जारी करती है। तो पहला क्वेश्चन, वर्ल्ड इन्वेस्टमेंट रिपोर्ट जारी कौन करता है? तो अंकटाड जारी करता है।
और इसमें देखते हैं कि ये रिपोर्ट जो है किस नाम से, किस टाइटल से जारी की गई, investing in sustainable energy for all, इस नाम से जारी की गई। और इसमें कहा गया है कि जो एफडीआई है, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट, किसी दूसरे देश से किसी अन्य देश में कोई यूनिट स्थापित करना या कोई यूनिट वहाँ पर कोई कंपनी पहले से चल रही है उसमें भागीदारी खरीदना, यही सब एफडीआई कहा जाता है। तो यदि बात करें एफडीआई अंतर प्रवाह, मतलब ऐसे देश जहाँ एफडीआई आया है, तो सर्वाधिक एफडीआई अमेरिका ने प्राप्त किया है, चीन दूसरे स्थान पर रहा है। भारत इस मामले में आठवां स्थान प्राप्त किया है। भारत में कुल एफडीआई कितना आया ये भी याद रखिएगा, उनचास बिलियन डॉलर, ये डिजिट भी याद रखिएगा, उनचास बिलियन डॉलर नंबर। शीर्ष एफडीआई बाह्य प्रवाह, बाह्य प्रवाह वाले, मतलब ऐसे देश जिन्होंने बाहर अन्य देशों में एफडीआई को अंजाम दिया है, दूसरे देशों में निवेश किया है, तो अमेरिका पहले स्थान पे है। ठीक है, तो चाहे अंतर प्रवाह की बात हो चाहे बाह्य प्रवाह की बात हो, अमेरिका दोनों में पहले स्थान पे है। अंतर प्रवाह के मामले में भारत को आठवीं रैंकिंग प्राप्त है और वहीं बाह्य प्रवाह की बात करें तो भारत बीसवें स्थान पे है। पिछली बार भारत अठारहवें स्थान पे था, ये भी याद रखिएगा। इस बार दो पायदान नीचे गया है। अगला, नीति आयोग ने राष्ट्रीय बहुआयामी गरीबी सूचकांक जारी किया, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। ये दूसरा बहुआयामी गरीबी सूचकांक है, इससे पहले 2021 में नीति आयोग जारी कर चुका है। मुख्य कार्यकारी अधिकारी कौन है? BVR Subrahmanyam. तो जो पीवीआर है वही सीईओ हैं, उन्होंने इसको लॉन्च किया है। तो पहला क्वेश्चन, बहुआयामी गरीबी सूचकांक जो कि राष्ट्रीय वाला है उसको कौन जारी करता है? तो नीति आयोग जारी करता है। और यह जो सूचकांक है ये राष्ट्रीय परिवार स्वास्थ्य सर्वेक्षण 2019 से 21 नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे 5 के आंकड़ों के आधार पर जारी किया गया है। इसमें कुल 12 आधार, ये भी याद रखिएगा, ये सब चीज़ें एडिशनल हैं जो आपको यहाँ पर नहीं दी गई हैं और पूछे जाने की प्रबल संभावना है। तो 12 आधारों पर यह सूचकांक तैयार किया जाता है और इसमें कहा गया है कि 2015-16 से 19 से 21 के बीच लगभग साढ़े तेरह करोड़ लोग बहुआयामी गरीबी से मुक्त हुए हैं। बहुआयामी गरीबी का मतलब यही नहीं कि पैसा नहीं है उनके पास, पैसा नहीं है, खाने को खाना नहीं है, पहनने को कपड़ा नहीं है, यही सब मतलब गरीबी के अलग अलग आयाम, यही है बहुआयामी गरीबी। अब बात करें ग्रामीण क्षेत्रों में गरीबी, याद रखनी है वो कितनी हो गई है, उन्नीस पॉइंट दो आठ परसेंट। वहीं शहरी क्षेत्र में कितनी रह गई है तो पाँच पॉइंट दो सात परसेंट। दोनों आंकड़े याद रखने हैं। इस सूचकांक का उद्देश्य आप सभी जानते हैं, सरकार की जो कल्याणकारी योजनाएं हैं उनको इस सूचकांक के आधार पर लोगों को टारगेट करके तैयार किया जा सकेगा। भारतीय आबादी में बहुआयामी गरीबों की हिस्सेदारी कितनी है ये भी याद रखिएगा, लगभग पंद्रह परसेंट। यही जो यूएनडीपी ने जारी किया था उसमें भी परसेंट इतना ही है, तो दोनों में सेम आंकड़े हैं। सबसे तेजी से कमी बहुआयामी गरीबी में सबसे तेजी से कमी किस राज्य में देखी गई तो उत्तर प्रदेश में। इसके बाद बिहार दूसरे स्थान पे है, याद रखिएगा। वहीं यदि बात करें सर्वाधिक बहुआयामी गरीबी से ग्रस्त लोग किस राज्य में हैं तो बिहार पहले स्थान पे है, झारखंड दूसरे स्थान पे है और यूपी तीसरे स्थान पे है। ये एडिशनल फैक्ट है, इसको याद कर लीजिएगा।
लेकिन बिहार और यूपी में सर्वाधिक तेजी से इसकी कमी भी देखी गई। पिछले दिनों ग्लोबल मल्टी पावर्टी इंडेक्स जारी किया गया। कौन जारी करता है? यूएनडीपी, जिसकी अभी हमने चर्चा की, जो जो ये बताता है कि पंद्रह परसेंट जो आबादी है वो बहुआयामी गरीबी से ग्रस्त है भारत की। तो उसमें जो ग्लोबल एमपीआई इंडेक्स जारी हुआ उसमें भारत का स्थान छियासठवां था, याद रखिएगा। और स्कोर कितना था? जीरो पॉइंट छः छः। यह सूचकांक स्वास्थ्य, शिक्षा, जीवन स्तर के आधार पर गरीबी को परिभाषित करने का समग्र तरीका है, ये भी याद रखिएगा। निर्यात तैयारी सूचकांक की बात करें तो कौन जारी करता है? NITI Aayog। एक्सपोर्ट प्रिपेयर्डनेस इंडेक्स कौन सा राज्य जो है निर्यात करने में अग्रणी है? तो छत्तीस राज्यों को जो है और केंद्र शासित प्रदेशों को चार श्रेणियों में बांटा गया, तटीय, लैंडलॉक्ड, हिमालयी और केंद्र शासित। और इसमें कहा गया है शीर्ष प्रधान प्रदर्शनकर्ता, बेहतर प्रदर्शन किसने किया है ओवरऑल? तो तमिलनाडु ने किया है निर्यात के मामले में। निर्यात की तैयारी सर्वाधिक तमिलनाडु में है, दूसरा स्थान महाराष्ट्र का है। मोस्ट इंपॉर्टेंट फैक्ट यही है, इसको याद रखिएगा। पिछले वर्ष गुजरात था। तमिलनाडु ऑटोमोटिव्स, चमड़ा, वस्त्र और इलेक्ट्रॉनिक सामान के निर्यात में अग्रणी है। हिमालयी राज्यों में उत्तराखंड शीर्ष स्थान पर रहा है, लैंडलॉक्ड राज्यों में हरियाणा शीर्ष पर रहा है, याद रखिएगा। केंद्र शासित प्रदेशों में गोवा पहले स्थान पर रहा है, नहीं छोटे राज्यों में गोवा और केंद्र शासित प्रदेशों में जम्मू कश्मीर पहले स्थान पर रहा है। यूपी जो है लैंडलॉक्ड राज्यों में तीसरे स्थान पर रहा है, हरियाणा पहले पे, तेलंगाना दूसरे पे, यूपी तीसरे पर। और बहुआयामी गरीबी सूचकांक में भी यूपी का स्थान चौथा है, तीसरा। तीसरे सर्वाधिक बहुआयामी गरीबी से ग्रस्त लोग जो हैं वो यूपी में रहते हैं। पहला स्थान बिहार का ऊपर ही बता चुका हूँ। वैश्विक मंदी के बावजूद 2021 में भारत का निर्यात 675 बिलियन अमेरिकी डॉलर का रहा, ये फैक्ट याद रखिएगा। रिपोर्ट के अनुसार निर्यात की दृष्टिकोण निर्यात के दृष्टिकोण से गुजरात का जामनगर देश का शीर्ष जिला बना हुआ है। मतलब ऐसा जिला जो निर्यात की तैयारी में सबसे आगे है वो कौन है? जामनगर, जो कि गुजरात का है। तो यहाँ पर वही सब चीज़ें दी गई हैं जो ऊपर बता दी हैं, इनको छोड़ते हुए हम लोग आगे बढ़ते हैं। और अब बात करते हैं H D F C, H D F C और H D F C bank में विलय। ठीक है, यहाँ पर एच डी एफ सी एक है housing and development and finance corporation और दूसरा जो एच डी एफ सी है वो है बैंक। तो जो एच डी एफ सी है उसका विलय हो गया H D F C bank में, याद रखिएगा। इस विलय के कारण जो एच डी एफ सी की सभी शाखाएं हैं उनकी उनका विलय जो है H D F C bank में कर दिया गया है। विलय के पश्चात मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करें तो उस मामले में H D F C bank जो है रिलायंस इंडस्ट्रीज के पश्चात दूसरी सबसे बड़ी कंपनी बन गई है, याद रखिएगा। तो इस तरह से साथियों हम लोगों ने आर्थिक घटनाक्रम को भी कंप्लीट कर लिया है और घटना सार के लगभग 90 परसेंट हिस्से को कवर कर लिया है। अब छिटपुट चीज़ें रह गई हैं, जैसे किताबें रह गई हैं, साइंस एंड टेक्नोलॉजी रह गया है और दिवस रह गए हैं। तो इन पर भी एक छोटी सी वीडियो आपको उपलब्ध करा दूंगा, बस इसी को रगड़ते रहिए, काम हो जाएगा। तो यदि वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक भी कर दीजिएगा और शेयर भी कर दीजिएगा। बिना आप लोगों के समर्थन के ये सब चीज़ें जो है ना, मतलब आनंद नहीं आता है। तो स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए और अपने काम में व्यस्त रहिए। धन्यवाद।